हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। हम Rpsc 1st grade gk में करंट अफेयर पढ़ रहे थे, जिसमें वॉल्यूम 1 अपने पढ़ ली थी। आज Volume-2 है और इसके भी 30-32 क्वेश्चन हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है इकतीसवां, तीस अपन ने पढ़ लिए थे, ये इकतीसवां क्वेश्चन है। भारत ने रूस से कौन सी वायु रक्षा प्रणाली खरीदने का समझौता किया है? ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी में से क्वेश्चन है। भारत ने रूस से कौन सी वायु रक्षा प्रणाली खरीदने का समझौता किया है? तो एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा प्रणाली भारत ने रूस से खरीदने का फैसला या समझौता किया है। भारत ने रूस से एस फोर हंड्रेड वायु रक्षा प्रणाली खरीदने का समझौता किया है। अगला क्वेश्चन है, स्टैचू ऑफ यूनिटी किस भारतीय राजनेता की प्रतिमा है? तो स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है 2018 में बनी थी, यह सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है और इसकी ऊंचाई कितनी है? 182 मीटर है। विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है? 182 मीटर है और यह विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में समुद्र पर सबसे लंबा पुल किस देश में बना है? तो हाल ही में समुद्र पर सबसे लंबा पुल चीन में बना है। याद रखना, समुद्र पर सबसे लंबा पुल हाल ही में चीन में बना है। अगला क्वेश्चन है, ब्राजील के राष्ट्रपति कौन है? तो ब्राजील के जो वर्तमान में राष्ट्रपति हैं वो हैं जायर बोल्सनारो। ब्राजील के राष्ट्रपति वर्तमान में कौन है? जायर बोल्सनारो ब्राजील के वर्तमान राष्ट्रपति हैं। अगला क्वेश्चन आता है, 1 अप्रैल 2020 से भारत में किस श्रेणी के वाहनों की बिक्री हो सकेगी? तो 1 अप्रैल 2020 से भारत में बी एस सिक्स मानक वाले वाहनों की बिक्री हो सकेगी। 1 अप्रैल 2020 से भारत में बी एस सिक्स मानक के वाहनों की बिक्री हो सकेगी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बी एस सिक्स वाहन की बिक्री हो सकेगी 1 अप्रैल 2020 से। और ये नेक्स्ट वाला भी इंपॉर्टेंट है, 21 अक्टूबर 2018 को आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई थी? तो 75वीं वर्षगांठ थी आज़ाद हिंद सरकार की, जो कि 21 अक्टूबर 2018 को मनाई गई थी। याद रखना, 21 अक्टूबर 2018 को आज़ाद हिंद सरकार की 75वीं वर्षगांठ, स्थापना की 75वीं वर्षगांठ मनाई गई थी। अगला क्वेश्चन आता है, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो भारत के जो वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो हैं सुनील अरोड़ा। याद रखना, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा। अगला क्वेश्चन खेल से है कि मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत की सफलतम महिला मुक्केबाज एमसी मैरी कॉम ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते? तो आपको याद होगा कुल 6 स्वर्ण पदक जीते थे मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत की सबसे सफलतम महिला मुक्केबाज मैरी कॉम ने। कितने? 6। अगला क्वेश्चन है खेल से, टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 4 शतक बनाने वाले विश्व के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो रोहित शर्मा जो हैं भारत के, इन्होंने टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 4 शतक लगाए हैं और वो विश्व के ऐसा करने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं।
अगला क्वेश्चन आता है, डेविस कप 2018 का विजेता कौन सा देश बना है? तो डेविस कप 2018 का विजेता बना है क्रोएशिया। क्रोएशिया जो है ये डेविस कप 2018 का विजेता बना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की पहली परमाणु पनडुब्बी जिसने अपना पहला गश्ती अभियान पूरा किया है उसका नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। भारत की पहली परमाणु पनडुब्बी जिसने अपना पहला गश्ती अभियान पूरा किया है उसका नाम है आईएनएस अरिहंत। आईएनएस अरिहंत नाम है भारत की पहली परमाणु पनडुब्बी का जिसने अपना पहला गश्ती अभियान पूरा किया है। अगला क्वेश्चन आता है, सातवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 22 से 24 नवंबर 2018 को भारत के कौन से स्थान पर संपन्न हुआ था? सातवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट 22 से 24 नवंबर 2018 को भारत के कौन से स्थान पर संपन्न हुआ था? तो वो स्थान है अगरतला। याद रखना, अगरतला में सातवां अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट संपन्न हुआ था 22 से 24 नवंबर को। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ भारत स्टील्थ फ्रिगेट द्रुतगामी रक्षक जहाज बनाने के लिए नवंबर 2018 में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वो देश कौन सा है? रूस। तो भारत ने रूस के साथ भारत स्टील्थ फ्रिगेट द्रुतगामी रक्षक जहाज बनाने के लिए नवंबर 2018 में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अगला क्वेश्चन है, यूरोप और जापान की अंतरिक्ष एजेंसियों द्वारा संयुक्त रूप से कौन से ग्रह का अध्ययन करने के लिए अंतरिक्ष यान अक्टूबर 2018 में प्रक्षेपित किया गया है? तो यूरोप और जापान की जो अंतरिक्ष एजेंसियां हैं इन दोनों ने संयुक्त रूप से मिलकर बुध ग्रह का अध्ययन करने के लिए अंतरिक्ष यान अक्टूबर 2018 में प्रक्षेपित किया है। और अंतरिक्ष यान का नाम क्या है? तो बेपी कोलंबो नामक अंतरिक्ष यान है उसका नाम, जिसे फ्रेंच गोयाना के कोरू केंद्र से 20 अक्टूबर 2018 को एरियन 5 रॉकेट द्वारा भेजा गया था। तो याद रखना, इसके तीन क्वेश्चन बन रहे हैं। एक तो यूरोप और जापान की अंतरिक्ष एजेंसियों द्वारा संयुक्त रूप से बुध ग्रह का अध्ययन करने के लिए अंतरिक्ष यान, और इस यान का नाम क्या है? बेपी कोलंबो नामक अंतरिक्ष यान को फ्रेंच गोयाना के कोरू केंद्र से 20 अक्टूबर 2018 को एरियन 5 रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित या भेजा गया है। अगला क्वेश्चन आता है, स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा जो कि चीन में बनी हुई प्रतिमा है, इसकी ऊंचाई कितनी है? स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा जो कि चीन में बनी हुई प्रतिमा है, इसकी ऊंचाई है 128 मीटर।
जबकि म्यांमार में बनी प्रतिमा लेक्यून सेट क्यार की ऊंचाई कितनी है? 116 मीटर। इनको याद रखना, आप सुमेलित करें, इससे भी पूछ सकता है ये। एक तो statue of unity Sardar Vallabh Bhai Patel की एक सौ बयासी मीटर, स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा 128 मीटर, म्यांमार में बनी लेक्यून सेट क्यार 116 मीटर और जापान में बनी प्रतिमा उसिकु दाइबुत्सु की ऊंचाई 100 मीटर। तो इनको आप याद रखना, स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा 128 मीटर, लेक्यून सेट क्यार 116 और उसिकु दाइबुत्सु 100 मीटर। अगला क्वेश्चन आता है, अब Rajasthan का करंट अफेयर आ गया है। Rajasthan पर्यटन विभाग का नया स्लोगन क्या है, यह आप सभी को बताए, जानने क्या दिख जाए। यह अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। स्मार्ट सिटी के प्रथम चरण में देश के 20 शहरों का चयन हुआ है, उसमें Rajasthan के कौन से शहर को शामिल किया गया है? तो जयपुर और उदयपुर जो है ये स्मार्ट सिटी के प्रथम चरण में देश के 20 शहरों में से Rajasthan के दो शहर हैं, जयपुर और उदयपुर। Rajasthan के दो, दो शहर हैं जयपुर और उदयपुर, जिनका स्मार्ट सिटी के प्रथम चरण में देश के 20 शहरों में से चयन हुआ है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने गुजरात के कच्छ से Rajasthan के किस जिले तक जलपोत को चलाने के लिए अध्ययन शुरू किया या स्टडी शुरू की है? तो केंद्र सरकार ने गुजरात के कच्छ से Rajasthan के जालोर जिले तक जलपोत को चलाने के लिए स्टडी शुरू की है। अगला क्वेश्चन आता है, Rajasthan के पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने शाला दर्पण और शाला दर्शन तथा राज ई ज्ञान पोर्टल का लोकार्पण कब किया था? तो 12 फरवरी 2016 को मुख्यमंत्री, पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने शाला दर्पण और शाला दर्शन तथा राज ई ज्ञान पोर्टल का लोकार्पण किया था 12 फरवरी 2016 को। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में सीएनजी स्टेशन कहाँ पर संचालित हैं? तो Rajasthan में सीएनजी स्टेशन जो है वो नीमराना और कुकस में संचालित है, नीमराना अलवर और कुकस जयपुर। तो Rajasthan में सीएनजी स्टेशन जो है वो नीमराना और कुकस में संचालित हैं। अगला क्वेश्चन है, राज्य में नए जिले के गठन के प्रस्तावों पर विचार करने के लिए इसके अध्यक्ष कौन हैं? तो परमेश चंद्र राज्य में नए जिले के गठन के प्रस्तावों पर विचार के लिए अध्यक्ष बनाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, 2018 से शाला दर्शन को किसके साथ मर्ज कर दिया गया? इंपॉर्टेंट है, अब मैनेजमेंट में भी पूछा जा सकता है। 2018 से शाला दर्शन को शाला दर्पण के साथ मर्ज कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन आता है, विवाह पंजीयन का ई-मित्र केंद्रों पर पहचान पोर्टल का शुभारंभ Rajasthan में कब किया गया? विवाह पंजीयन का ई-मित्र केंद्रों पर पहचान पोर्टल का शुभारंभ Rajasthan में 21 मार्च 2016 से किया गया। याद रखना, 21 मार्च 2016 से विवाह पंजीयन का ई-मित्र केंद्रों पर पहचान पोर्टल का शुभारंभ किया गया था।
अगला क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार पांच क्वेश्चन बन रहे हैं इससे, कि पीएम मोदी ने 8 मार्च 2018 को Rajasthan के कौन से शहर से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का विस्तार किया है? तो झुंझुनू से किया है। पीएम मोदी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का विस्तार Rajasthan के झुंझुनू से किया है। और इस योजना का शुभारंभ कब हुआ था? बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का 22 जनवरी 2015 को शुभारंभ हुआ था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का। और इस योजना के प्रथम चरण में 100 जिलों में संचालित थी ये योजना बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। और जबकि दूसरे चरण में इकसठ अन्य जिलों को शामिल किया गया। और 8 मार्च 2018 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना देश के सभी जिलों में लागू की गई। याद रखना इसको, इसका शुभारंभ हुआ था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का 22 जनवरी 2015 को और इसके प्रथम चरण में 100 जिलों में संचालित थी। दूसरे चरण में इकसठ अन्य जिलों को भी संचालित शामिल किया गया और 8 मार्च 2018 से ये देश के सभी जिलों में लागू की गई। और पीएम मोदी ने 8 मार्च 2018 को Rajasthan के झुंझुनू जिले से बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का विस्तार किया है। अगला क्वेश्चन आता है, पीएम मोदी ने 8 मार्च 2018 को Rajasthan के कौन से जिले में राष्ट्रीय पोषण मिशन का शुभारंभ किया है? तो वो जिला कौन सा है? झुंझुनू, जिसमें पीएम मोदी ने राष्ट्रीय पोषण मिशन का शुभारंभ किया है। अगला क्वेश्चन, वर्तमान में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान Rajasthan के कितने जिलों में संचालित है? तो 33 जिलों में संचालित है। अभी आपको बताया था 8 मार्च 2018 से ये देश के सभी जिलों में लागू कर दी गई है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। अगला क्वेश्चन आता है, Rajasthan में शपथ पत्र की अनिवार्यता और दस्तावेज स्व प्रमाणित करने की व्यवस्था कब से प्रारंभ हुई है? तो 1 जनवरी 2015 से Rajasthan में शपथ पत्र की अनिवार्यता और दस्तावेज को सेल्फ अटेस्टेड करने की व्यवस्था लागू हुई है 1 जनवरी 2015 से। अगला क्वेश्चन आता है, राजकीय आईटीआई उदयपुर को हॉस्पिटलिटी के क्षेत्र में इंटरनेशनल लेवल के कौशल प्रशिक्षण केंद्र के रूप में विकसित कौन से देश की आईटी सहयोग कर रही है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना, सिंगापुर, जो उदयपुर को राजकीय आईटीआई उदयपुर को हॉस्पिटलिटी के क्षेत्र में इंटरनेशनल लेवल के कौशल प्रशिक्षण केंद्र के रूप में विकसित करने के लिए सहयोग कर रही है सिंगापुर। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan सरकार ने नई सौर ऊर्जा नीति कब जारी की है? तो 8 अक्टूबर 2014 को Rajasthan सरकार ने नई सौर ऊर्जा नीति जारी की है, 8 अक्टूबर 2014 को। अगला क्वेश्चन आता है, सौर ऊर्जा उत्पादन में Rajasthan का भारत में कौन सा स्थान है? तो सौर ऊर्जा उत्पादन में Rajasthan का भारत में दूसरा स्थान है। सौर ऊर्जा उत्पादन में Rajasthan का भारत में दूसरा स्थान है और सौर ऊर्जा नीति Rajasthan ने लागू की है 8 अक्टूबर 2014 को। यह आपका Volume-2 हो गया, इसे ध्यान से पढ़ना। अभी अपने बहुत से क्वेश्चन हैं जो बनेंगे।
तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। अगर आपको पसंद आए तो इसे प्लीज़ लाइक किया कीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।